नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है history NTA UGC NET JRF part 274 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्न में से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग हथियार के रूप में किया था? तो पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग हथियार के रूप में किए थे महात्मा गांधी। किस आंदोलन में? तो वह आंदोलन था अहमदाबाद की हड़ताल। अहमदाबाद की हड़ताल। और यह हड़ताल कब हुई थी? फरवरी मार्च 1918 में हुई थी अहमदाबाद की। और कॉटन मिल के औद्योगिक मजदूरों की कम मजदूरी के विरुद्ध ये संघर्ष था ये। क्वेश्चन नंबर दो है, गांधी जी ने अपना पहला सत्याग्रह आरंभ किया। तो गांधी जी ने अपना पहला सत्याग्रह आरंभ किया था, तो ये किए थे मजदूरों को कम वेतन दिए जाने के विरुद्ध। मजदूरों को कम वेतन दिए जाने के विरुद्ध उनका पहला सत्याग्रह था। कहाँ पर? 1917 में हुआ था ये, चंपारण बिहार में। क्वेश्चन नंबर तीन है, महात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला जन भाषण कहाँ दिया था? तो महात्मा गांधी ने अपना पहला, देखिए यहाँ पर दिया जन भाषण, जन भाषण कहाँ दिया था पहला? तो ये दिए थे वाराणसी में। आंसर हो जाएगा डी, वाराणसी में। और यह जन भाषण जो है कब दिए थे अगर पूछता है तो 1916 ईस्वी में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ने बीएचयू के उद्घाटन समारोह के अवसर पर। ये गांधी जी का पहला जन भाषण था 1916 में, कहाँ पर? वाराणसी में। क्वेश्चन नंबर चार है, 1917-18 में अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? तो इसमें हिस्सा लिया था मजदूर वर्ग ने। आंसर होगा डी, मजदूर वर्ग ने। क्वेश्चन नंबर पांच है, गांधी जी के ट्रस्टीशिप के सिद्धांत के प्रतिपाद के संबंध में निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही है? तो इसमें सही पूछा है, कौन सा युग इसमें सही है?
दक्षिण अफ्रीका 1903, ये तो सही है, ट्रस्टीशिप 1903 में जो है जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में पड़ता है, वहीं पर अपनी ला फर्म स्थापित की थी गांधी जी ने 1903 में। लंदन 1904 एक गलत है, दिल्ली 1905 गलत है, अहमदाबाद 1906 गलत है। तो यहाँ पर सही पूछा है तो इसका आंसर ए सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर छः है, गांधीवादी अर्थव्यवस्था के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो इसमें कौन सा एक कथन सही नहीं है गांधीवादी अर्थव्यवस्था के विषय में? इसका आंसर होगा डी, यानी वे यूएसए में मशीनीकरण के पक्षधर नहीं थे, ये सही नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर सात है, एम के गांधी के अनुसार अस्पृश्यों का सामाजिक आर्थिक सुधार संपन्न किया जा सकता है। तो ये किससे संपन्न किया जा सकता है? तो ये संपन्न किया जा सकता है उनके लिए कुटीर उद्योग स्थापित करके, यानी कि इसका आंसर डी होगा, उनके लिए कुटीर उद्योग स्थापित करके। क्वेश्चन नंबर आठ है, गांधीयन इनोवेशन यानी गांधी जी का नवाचार का तात्पर्य है। इसका क्या तात्पर्य है गांधी जी का नवाचार? तो इसका तात्पर्य है, इसमें आंसर होगा डी, कम निवेश से अधिक उत्पादन अधिक लोगों के लिए। क्वेश्चन नंबर नौ है, चंपारण में तिनकठिया प्रथा का तात्पर्य है। चंपारण में तिनकठिया प्रथा का तात्पर्य है, तिनकठिया प्रथा का क्या तात्पर्य है? इसका आंसर हो जाएगा ए, तीन बटा बीस भूभाग पर नील की खेती करना। तिनकठिया पद्धति में यही था कि तीन बटा बीस भाग पर जो नील की खेती करना अनिवार्य कर दिया था। बगान मालिकों ने जो है चंपारण के किसानों से एक अनुबंध कराया था और उस पर यह अनिवार्य कर दिया कि नील की खेती आपको जो है तीन बटा बीस भूभाग पर आपको करना है, उसी को तिनकठिया पद्धति कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, किसने यूरोपियन नील बगान मालिकों द्वारा किसानों के शोषण की तरह गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया? तो ये गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया तो वे थे राजकुमार शुक्ल। कौन थे? राजकुमार शुक्ल। राजकुमार शुक्ल ने ही जो है 1917 में गांधी जी को चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत की थी। आग्रह पर यही आग्रह किए थे राजकुमार शुक्ल। क्वेश्चन नंबर 11 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है।
चलिए देखते हैं इसमें कौन सा कथन सही है। पहला दिया इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने महात्मा गांधी को चंपारण आने तथा कृषकों की समस्या की जांच करने के लिए राजी किया, ये गलत है। अभी आपको ऊपर बताए हैं कि महात्मा गांधी को चंपारण आने के लिए आग्रह राजकुमार शुक्ल ने किया था और यहाँ पर दिया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये ऐसे ही ये कथन गलत हो गया। दूसरा कथन देखते हैं, चंपारण जांच में आचार्य जेबी कृपलानी महात्मा गांधी के सहयोगियों में से एक थे, ये सही है। इसमें आंसर हो जाएगा बी, केवल दो इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर बारह है, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सफल सत्याग्रह आरंभ किया। तो सफल सत्याग्रह आरंभ किए थे दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद, कहाँ पर? तो ये किए थे चंपारण में। कब हुआ था ये? 1917 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, चंपारण संघर्ष में निम्नलिखित में से किन्होंने महात्मा गांधी का साथ दिया था? तो चंपारण सत्याग्रह में जो है किसने जो है गांधी जी का साथ दिया था? तो ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिन्हा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिन्हा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, खेड़ा के किसानों के पक्ष में महात्मा गांधी के सत्याग्रह संगठित करने का क्या कारण था? तो संगठित करने का क्या कारण था और उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? दो कथन दिया है, उसको कथन के अनुसार देना है आंसर। पहला इसमें दिया है, अकाल पड़ने के बावजूद प्रशासन ने भू राजस्व की उगाही स्थगित नहीं की, ये तो सही है। दूसरा है, प्रशासन का यह प्रस्ताव था कि गुजरात में अस्थायी बंदोबस्त लागू किया, ये गलत है इसमें, यानी कि इसमें आंसर होगा केवल एक सही है, ये आंसर होगा इसमें चौदह नंबर में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से किसने नील की खेती के संबंध में चंपारण में महात्मा गांधी को आमंत्रित किया था? तो नील की खेती के संबंध में चंपारण में महात्मा गांधी को आमंत्रित किया था, तो वे थे राजकुमार शुक्ल। क्वेश्चन नंबर सोलह है, महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का किसने विरोध किया? यहां पर एक शब्द दिया है, किसने विरोध किया था चंपारण सत्याग्रह का? तो ये विरोध करने वाले थे एनजी रंगा। आंसर होगा B, NG Ranga. Question number सत्रह है, नाई धोबी बंद सामाजिक बायकाट का एक स्वरूप था जो 1919 में अब इसमें देना है कि किसके द्वारा चलाया गया था 1919 में, तो ये था किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था। इसका आंसर ये होगा, किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था। अब देखिए ये नाई धोबी बंद सामाजिक बायकाट का स्वरूप क्या है, तो ये हुआ था 1919 के जब अंतिम समय चल रहा था 1929 में, तो वहां पर किसानों का एक संगठन विद्रोह खुलकर सामने आया। और वह अवध के जो है प्रतापगढ़ जिले का एक जागीर में जो है नाई धोबी, नाई धोबी जो है सामाजिक बहिष्कार एवं संगठित कार्रवाई की पहली घटना थी ये। क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्न में से कौन फरवरी 1918 में स्थापित यूपी किसान सभा की स्थापना से संबंध नहीं था? तो यूपी किसान सभा से संबंध नहीं था तो वे थे जवाहरलाल नेहरू। आंसर होगा सी, जवाहरलाल नेहरू। क्वेश्चन नंबर 19 है, सुमेलित करने के लिए चले इसको सुमेलित करते हैं। 1930 के दशक के जो देश में विभिन्न भागों में भिन्न भिन्न नेताओं द्वारा किसान आंदोलन चलाए गए थे, उन्हीं को सुमेलित करना है। यानी कौन सा नेता किस क्षेत्र में आंदोलन चलाया था, तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं। स्वामी सहजानंद सरस्वती तो बिहार में किसान आंदोलन चलाए थे। खुदाई खिदमतगार तो ये चलाए थे कहाँ पर? N W F P. Swami Ramanand तो ये चलाए थे कहाँ पर? हैदराबाद में। अब्दुल हमीद खान ये चलाए थे दक्षिणी असम। ये लोग जो है किसान आंदोलन चलाए थे। इसका आंसर हो जाएगा बी, सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 20 है, इनमें से कौन 1930 के दशक में किसान सभा आंदोलन में सक्रिय रूप से जुड़े थे? तो ये सक्रिय रूप से जुड़े थे तो वो थे स्वामी सहजानंद। आंसर होगा बी, स्वामी सहजानंद। क्वेश्चन नंबर 21 है, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने भूमि और जल मार्ग के राष्ट्रीयकरण की मांग के साथ अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा का गठन किया। तो अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किए थे ये उनकी मृत्यु से ठीक पहले, उनकी मृत्यु से ठीक पहले। स्वामी सहजानंद की मृत्यु 1950 में हुआ था और अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा गठन हुआ था 1936 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 22 है, बंगाल के तिभागा किसान आंदोलन की क्या मांग थी? तिभागा, तो तिभागा आंदोलन का प्रारंभ में क्या मांग थी इनकी? तो इनकी मांग थी, इसका आंसर ये होगा, जमींदारों की हिस्सेदारी को सफल, सॉरी, जम, जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना, उसी को तिभागा किसान आंदोलन कहा जाता है।
यानी जमींदारों की हिस्सेदारी को जो है फसल के आधा भाग लेते थे फसल के, उसको एक तिहाई करना था। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्न में से किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई थी? ये निभाई थी बारदोली सत्याग्रह में। बारदोली सत्याग्रह में उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ था बारदोली सत्याग्रह। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भूदान आंदोलन का सर्वप्रथम प्रारंभ किस राज्य में हुआ? तो भूदान आंदोलन का प्रारंभ सर्वप्रथम किस राज्य में हुआ? ये हुआ था आंध्र प्रदेश में। आंसर होगा ए, आंध्र प्रदेश में। आचार्य विनोबा भावे जो है भूदान आंदोलन का प्रारंभ किए थे 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को। क्वेश्चन नंबर 25 है, देखिए अभी बता रहे थे क्वेश्चन आपको। आचार्य विनोबा भावे के भूदान आंदोलन के प्रारंभ में निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा एक उससे संबंध था? तो इसमें स्थान पूछ रहा है कि जहां पर भू आंदोलन शुरू हुआ था वो स्थान कौन सा है? तो वो है पोचमपल्ली। पोचमपल्ली इस समय पहले आंध्र प्रदेश में था, वर्तमान अगर इसका लोकेशन देखें तो कहाँ पर ये पोचमपल्ली, तो ये है तेलंगाना में। कहाँ पर है? तेलंगाना में। तेलंगाना में है ये। तो यहीं से भूदान आंदोलन की जो है भूमि सुधार आंदोलन शुरू की गई थी। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।